Hello everyone, welcome to my YouTube channel Associate Learning. तो आज हम पढ़ने वाले हैं Ravindra nath tagore जी के बारे में। ये हमारा यूनिट वन यानी philosophical and sociological perspective of education के अंडर में आता है। अगर आप भी m.ed entrance की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की क्लास। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आप हमारे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम से ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम में आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन, जो भी एग्ज़ाम होते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर अवेलेबल की जाती है। अगर आपको कोई पर्सनल क्वेरी है तो जो ये व्हाट्सएप नंबर है आप इस पर कॉल या व्हाट्सएप करके पीयूष सर से बात कर सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे Ravindra nath tagore जी के बारे में। 6 मई सन 1861 ईस्वी को जोड़ा साको यानी कलकत्ता के सम्मानित परिवार में Ravindra nath tagore जी का जन्म हुआ था। इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए कि उनका जो जन्म है वो किस दिन यानी कि जो डेट है वो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, कहाँ पर हुआ था यानी जोड़ा साको में, कलकत्ता में जो जोड़ा साको है वहाँ पर उनका जन्म हुआ था। उनकी माता का नाम शारदा देवी तथा पिता का नाम देवेंद्र नाथ टैगोर था। रविंद्रनाथ जी की माता का देहांत बचपन में ही हो गया था, जिस कारण उनका पालन पोषण उनके पिता के संरक्षण में हुआ। उनकी प्रारंभिक शिक्षा विद्यालय से अधिक घर पर ही हुई। ठीक है, सन 1878 ईस्वी में टैगोर उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड गए। ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि वो शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए और किस सन में गए। ठीक है, सन 1880 ईस्वी में स्वदेश लौट आए, यानी वो 1878 में गए थे और 1880 में वो लौट भी आए। सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में Ravindra nath tagore का विवाह मृणालिनी देवी के साथ हुआ, यानी कि जो मृणालिनी देवी थी उनके साथ उनका विवाह हुआ। कब हुआ? अठारह सौ चौरासी में हुआ। तो हमारे लिए जो डेट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। किंतु शीघ्र ही सन 1920 ईस्वी में इनकी पत्नी का देहांत हो गया। उनका जो विवाह हुआ था वो अठारह सौ चौरासी में हुआ था, मगर जो मृणालिनी देवी थी उनका जो देहांत है वो 1920 ईस्वी में हो गया, जिसके कारण इनका जीवन अस्त व्यस्त हो गया। अब उनका जैसे ही देहांत हुआ तो जो Ravindra nath tagore जी थे उनका जो जीवन है वो अस्त व्यस्त हो गया। तो यहाँ पर हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो Ravindra nath tagore जी हैं उनका जो जन्म था वो कब हुआ, तो 6 मई सन 1861 में जोड़ा साको में उनका जन्म हुआ। वो उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड गए। कब गए? 1878 में। 1880 में वो लौट भी आए। उनका जो विवाह है वो अठारह सौ चौरासी में हुआ और जो उनकी पत्नी है वो 1920 में उनका देहांत हो गया। तो ये चार पांच चीज़ें इस स्लाइड में हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाती हैं।
नेक्स्ट हम देखेंगे सन 1901 ईस्वी में टैगोर ने बोलपुर के निकट शांति निकेतन की स्थापना की। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि शांति निकेतन की स्थापना किसने की, तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की। कब की? 1901 में की। और कहाँ पर, किसके निकट की? तो बोलपुर के निकट उन्होंने शांति निकेतन की स्थापना की, जो आज विश्व भारती विश्वविद्यालय के नाम से प्रसिद्ध है। तो ये भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो शांति निकेतन है वो इस टाइम पर किस नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, महान कवि एवं साहित्यकार के रूप में टैगोर की ख्याति देश की सीमाओं को पार कर गई। सन 1913 में टैगोर को अपने काव्य संकलन गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा यहाँ पे कि सन 1913 में उनको गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार मिला। आप उनकी जो कविता है यानी काव्य संकलन है उसका नाम याद रखेंगे, उनको क्या मिला यानी नोबेल पुरस्कार मिला ये याद रखेंगे, कब मिला यानी 1913 में उनको प्राप्त हुआ ये भी आप याद रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप चाहें तो एक जगह नोट भी कर सकते हैं, जिससे आपको पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी एग्जाम टाइम में। नेक्स्ट हम देखेंगे 7 अगस्त 1941 ईस्वी को जोड़ा साको के पैतृक आवास में इन महान कवि, साहित्यकार, समाज सुधारक एवं शिक्षा शास्त्री का देहांत हो गया। अब देखिए जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे वो क्या थे? महान कवि थे, साहित्यकार थे, समाज सुधारक थे, शिक्षा शास्त्री थे। तो इनका जो देहांत है वो कब हुआ? 7 अगस्त 1941 में। कहाँ पर हुआ? उनके जो पैतृक आवास था उनका, वहीं पर उनका देहांत हुआ। टैगोर के अनुसार सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करती है। तो टैगोर जी बोलते हैं कि शिक्षा वही है, यानी जो सर्वोच्च शिक्षा है वो वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करती है। तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा। आपको ये लाइन दे दी जाएगी और पूछा जाएगा कि ये जो कोट है वो किसने कहा है, तो आपका आंसर क्या होगा? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। शिक्षा मनुष्य का शारीरिक, बौद्धिक, आर्थिक, नैतिक, आध्यात्मिक और धार्मिक विकास करती है। यानी जो हमारी शिक्षा है, जो एजुकेशन है, वो एक मनुष्य का, एक व्यक्ति का, एक बच्चे का ऑल राउंड डेवलपमेंट करती है। फिजिकल भी, मेंटल भी, स्पिरिचुअल भी और कैसा सोशल भी। तो ये सभी जो हमारे डेवलपमेंट है वो किसके द्वारा किए जाते हैं? शिक्षा के द्वारा। टैगोर ने शिक्षा के व्यापक अर्थ में शिक्षा के प्राचीन भारतीय आदर्श सा विद्या या विमुक्ति को स्थान दिया है। तो ये भी, ये लाइन हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है। नेक्स्ट हम देखेंगे शिक्षा के उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन। तो जैसा कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने बोला था कि जो शिक्षा है उससे एक मनुष्य का ऑल राउंड डेवलपमेंट होता है। उस डेवलपमेंट में हमारा physical development, mental development, social development, ये सभी चीज़ें आती हैं। तो अब हम इन सभी के बारे में एक एक करके देखेंगे।
फर्स्ट हमारा हो जाएगा फिजिकल डेवलपमेंट यानी शारीरिक विकास। टैगोर के अनुसार शिक्षा का सर्वप्रथम उद्देश्य बालक का शारीरिक विकास करना है। बालकों के शारीरिक विकास के लिए उन्होंने शरीर के स्वस्थ और स्वाभाविक विकास के साथ साथ शरीर के विभिन्न अंगों और इंद्रियों को प्रशिक्षित करने पर भी बल दिया है। यानी जो टैगोर जी हैं वो बोलते हैं कि जो अगर आपका फिजिकल डेवलपमेंट अच्छा होगा, हेल्दी होगा, तो आपका जो शरीर है, जो मन है, वो हमेशा स्वस्थ रहेगा। नेक्स्ट है मेंटल डेवलपमेंट। टैगोर के अनुसार शिक्षा का कार्य बालक को वास्तविक जीवन की बातों, स्थितियों और वातावरण से परिचित कराकर उसके मस्तिष्क का विकास करना है। मानसिक विकास के लिए टैगोर ने पुस्तकीय शिक्षा का विरोध किया है। यानी जो टैगोर जी थे वो बोलते थे कि अगर किसी बच्चे का हमें मानसिक विकास करना है तो हमें उसको पुस्तक के अंदर नहीं ढकेलना चाहिए, यानी कि हमें उसको वातावरण देना चाहिए वैसा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सीख सके, ना कि उसको पुस्तकीय शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। और प्राकृतिक तथा जीवन से प्रत्यक्ष रूप से ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक बताया है। यानी कि प्रकृति में आप जाइए, वहाँ पर आप प्रत्यक्ष यानी कि प्रत्यक्ष रूप से देखिए, छुइए, चीज़ों को समझिए, उससे आपको ज़्यादा ज्ञान प्राप्त होगा और जो आपका मेंटल डेवलपमेंट है वो भी बहुत अच्छी तरीके से होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे मॉरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट यानी नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास। अध्यापक का यह कार्य होना चाहिए कि वह बालक को धैर्य, शांति, आत्म अनुशासन, आंतरिक स्वतंत्रता और आंतरिक ज्ञान के मूल्यों से परिचित कराकर उसका नैतिक और आध्यात्मिक विकास करे। तो एक अध्यापक का कार्य क्या होता है कि बालक को धैर्य सिखाना, शांति सिखाना, आत्म अनुशासन बताना कि, कि आपको अपने आप अनुशासन कैसे करना है। ये नहीं कि अगर आपको कोई देख रहा है तभी आप अनुशासन में रहें, आपको अगर कोई नहीं भी देख रहा है फिर भी आपको अनुशासन में रहना है। तो एक अध्यापक का कार्य होता है कि वो बच्चों को सभी ज्ञान प्राप्त करवाएं। नेक्स्ट हम देखेंगे सामाजिक विकास एवं अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण का विकास यानी social development and development of international understanding. बालक के सामाजिक गुणों का विकास करना शिक्षा का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। शिक्षा का उद्देश्य ये होता है कि जो बच्चा है वो जब समाज में बैठे, समाज से बोले यानी व्यक्ति से बातचीत करे, आपस में कम्युनिकेशन करे, तो उसका जो शिक्षा है वो झलकनी चाहिए। ये नहीं कि वो किसी भी तरीके से उसको बड़ों से कैसे बात करनी है उसका ज्ञान होना चाहिए, छोटों से कैसे बात करनी है उसका ज्ञान होना चाहिए, यानी जो सामाजिक गुण है वो भी उसके अंदर विद्यमान होने चाहिए। अपने अंदर सामाजिक गुणों को विकसित करके बालक स्वयं की और समाज की प्रगति में सहयोग कर सकता है। यानी उसे ये पता होना चाहिए कि अगर हम कौन सा कार्य करेंगे जो हमारे समाज के लिए हितकारी होगा।
नेक्स्ट हम देखेंगे सामंजस्य की क्षमता का विकास यानी development of capacity of adjustment. Tagore के अनुसार बालकों को जीवन की वास्तविक परिस्थितियों, सामाजिक स्थितियों और वातावरण की जानकारी कराना तथा उनसे अनुकूलन कराना शिक्षा का उद्देश्य है। ठीक है, I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक किया करिए, शेयर ज़रूर किया करिए, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलेगा और हम आपके लिए और बेहतर कर सकेंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे टैगोर के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत यानी fundamental principle of educational philosophy of Tagore. First है प्रकृति की गोद में शिक्षा। टैगोर जी बोलते हैं कि जो प्रकृति की गोद में आप शिक्षा ले सकते हैं वैसी शिक्षा आप पुस्तक से नहीं ले सकते, यानी प्रकृति के साथ संपर्क स्थापित करने में बालकों को आनंद का अनुभव होता है। नेक्स्ट है मनुष्य की पूर्णता की शिक्षा। टैगोर के अनुसार वास्तव में मानव जातियों में स्वाभाविक अंतर होते हैं, यानी कि हर एक जो व्यक्ति है वो एक दूसरे से कैसा है, डिफरेंस है, यानी डिफरेंट है। ठीक है, जिन्हें सुरक्षित रखना और सम्मानित करना और शिक्षा का कार्य इन अंतरों के होते हुए भी एकता की अनुभूति कराना, विषमताओं के होते हुए भी असत्य के बीच सत्य की खोज करना, यानी किसी भी बालक को ऐसा महसूस नहीं होना चाहिए कि उसके साथ कुछ भी विषमताएं हो रही हैं, उसको बिना अंतर महसूस कराए आपको उसको शिक्षा प्रदान करनी है। नेक्स्ट है शिक्षा में स्वतंत्रता। टैगोर ने कहा है कि जहाँ स्वतंत्रता नहीं और जहाँ विकास नहीं वहाँ जीवन नहीं, इसलिए शिक्षा प्राप्त करते समय बालक को स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। तो टैगोर का मानना था कि जहाँ पर बच्चे को स्वतंत्रता नहीं दी जाती वहाँ पर उसका विकास नहीं होता, और जहाँ उसका विकास नहीं होता वहाँ पर जीवन का कोई मूल्य नहीं है। इसलिए बच्चे को स्वतंत्र तरीके से कोई भी चीज़ सिखानी चाहिए। अगर आप बच्चों को कुछ सिखाना चाहते हैं तो वो जिस हिसाब से सीखना चाहते हैं उस हिसाब से उन्हें सिखाना चाहिए। तो टैगोर जी का ये कहना है कि बच्चे को वही सिखाना चाहिए जितना वो सीख सकते हैं या जो वो सीखना चाहते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे बालक का चहुमुखी और सामंजस्यपूर्ण विकास, यानी कि जो हमारा बच्चा है यानी चाइल्ड है उसका जो ओवरऑल डेवलपमेंट होना चाहिए। ठीक है, तो जो Ravindra nath tagore जी है वो बोलते हैं कि जो बच्चा है उसका ऑल राउंड डेवलपमेंट होना बहुत ज़रूरी है उसके विकास के लिए। ठीक है, शिक्षा के द्वारा व्यक्ति की जन्मजात शक्तियों का विकास करके उसके व्यक्तित्व का चहुमुखी और सामंजस्यपूर्ण विकास किया जाना चाहिए। नेक्स्ट हम देखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा। टैगोर ने कहा कि बालकों की शिक्षा राष्ट्रीय होनी चाहिए, उसमें भारत के अतीत एवं भविष्य का पूर्ण ध्यान रखा जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे कलात्मक शक्तियों का विकास। शिक्षा के द्वारा बालकों में संगीत, अभिनय तथा चित्रकला की योग्यताओं का विकास किया जाना चाहिए। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो हमारे स्कूल होते हैं वहाँ पर हमें म्यूज़िक भी सिखाया जाता है, हमको ड्राइंग भी सिखाई जाती है, तो वो उसी का पार्ट है, ठीक है। तो जो Ravindra nath tagore जी थे वो ये चाहते थे कि जो बच्चा है, चाइल्ड है, उसका ऑलराउंड डेवलपमेंट हो, तो उसी ऑलराउंड डेवलपमेंट में हमारा संगीत भी आता है, अभिनय भी आता है और चित्रकला भी आता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे प्रत्यक्ष स्रोतों से ज्ञान। टैगोर का कहना है कि पुस्तक के स्थान पर जहाँ तक संभव हो सके बालकों को प्रत्यक्ष स्रोतों से ज्ञान प्राप्त करने के अवसर प्रदान किए जाने चाहिए। यानी कि जो टैगोर जी थे वो बोलते थे कि बच्चों को जितना कम से कम हो सके पुस्तक का ज्ञान दिया जाए, उनको प्रत्यक्ष स्रोतों को दिखाया जाए, यानी उनको प्रकृति के पास ले जाया जाए, वहाँ जाकर उन्हें प्रत्यक्ष वातावरण को दिखा करके, समझा करके उन्हें ऐसी शिक्षा दी जाए, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे रटने की आदत का अंत। टैगोर ने कहा है कि बालकों को रटने के लिए बाध्य ना किया जाए। यथासंभव शिक्षण विधि का आधार जीवन, प्रकृति और समाज की वास्तविक परिस्थितियाँ होनी चाहिए। कि जो टैगोर जी थे वो बोलते थे कि जो बच्चे हैं उनको रोट मेमोराइजेशन हमें नहीं कराना है, हमें उनको क्या करना है, प्रकृति, समाज की वास्तविक परिस्थितियों से अवगत कराना है और उसी को लेकर के हमें उन्हें शिक्षा प्रदान करनी है। आज भी आपने देखा होगा जो हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी है उसमें भी बोला गया है कि हमें रटने को क्या करना है, हतोत्साहित करना है। नेक्स्ट हम देखेंगे मेथड ऑफ टीचिंग यानी शिक्षण विधियाँ, क्रिया विधि। सबसे पहली हो जाइए हमारी क्या, क्रिया विधि। बालक जो भी शारीरिक क्रिया करता है उसका शरीर तथा मस्तिष्क दोनों पर प्रभाव पड़ता है, इसलिए बालकों को क्रिया द्वारा सीखने का अवसर देना चाहिए। यानी कि जो भी हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं उसका हमारे शरीर पर तो प्रभाव पड़ता ही है, मगर हमारे मेंटल यानी कि हमारे मस्तिष्क पर भी उसका पूरा का पूरा प्रभाव पड़ता है। इसीलिए बोला जाता है कि हमें सुबह उठकर व्यायाम करना चाहिए, योगा करना चाहिए, जिससे कि हमारा मन भी स्वस्थ हो और शरीर भी स्वस्थ हो। नेक्स्ट है प्रत्यक्ष विधि। प्रत्यक्ष का मतलब होता है जिसको हम देख सकते हैं, यानी कि जो चीज़ें हम देख करके सीख सकते हैं उसको बोलते हैं प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष अनुभव से निरीक्षण और तर्क शक्ति का विकास होता है। उनका कथन है कि वास्तविक वस्तुओं के संपर्क में आने से जो छात्रों के सम्मुख उपस्थित है उससे उनकी निरीक्षण तथा तर्क शक्ति विकसित होती है। वो क्या करेंगे, चीज़ों को देखेंगे, समझेंगे, तो उसमें क्या होगा, तर्क शक्ति उनकी विकसित होगी। नेक्स्ट देखेंगे स्वाध्याय एवं प्रयोग विधि यानी एक्सपेरिमेंट मेथड। स्वाध्याय में बालक अपने आप सीखता है तथा ज्ञानार्जन करता है। स्वाध्याय का मतलब है कि जो बालक है वो अपने स्वयं से जो भी चीज़ें सीखता है उसको हम स्वाध्याय अध्ययन कहते हैं।
विज्ञान, कला कौशल एवं अन्य विषयों के लिए इन्होंने प्रयोग विधि का आवश्यक बताया है। यानी कि Ravindra nath Tagore जी ने बोला है कि जो हमारी विज्ञान कला है यानी कि जो साइंस है उसके लिए बिना प्रयोग के हम नहीं सीख सकते, इसलिए उन्होंने एक्सपेरिमेंट मेथड का भी जिक्र किया है। ये जितना हमने अभी तक पढ़ा ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, मगर जो अब हम पढ़ने वाले हैं यानी कि जो Ravindra nath Tagore जी ने शांति निकेतन की स्थापना की थी ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। मैंने आपको बताया कि जो शांति निकेतन थी उसकी स्थापना कब हुई और किस लिए हुई, कहाँ पर हुई और इसका अब नाम क्या है। तो ये सभी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, आप एक जगह नोट कर लीजिएगा। अब हम और चीज़ें देखेंगे। तो नेक्स्ट हम देखेंगे टैगोर एक महाकवि के साथ साथ एक दार्शनिक, एक शिक्षक, एक गुरु भी थे। गुरुदेव के रूप में उनका महान योगदान शांति निकेतन के रूप में परिणित हुआ। अगर देखा जाए तो जो हमारे Ravindra nath Tagore जी थे वो क्या थे, गुरु भी थे। तो उन्होंने गुरु के हिसाब से यानी कि गुरुदेव के रूप में महान योगदान ये दिया कि उन्होंने शांति निकेतन की स्थापना की। शांति निकेतन का दूसरा नाम विश्व भारती है, जो कलकत्ता से 100 मील दूर उत्तर पश्चिम में स्थित है। इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो शांति निकेतन है उसका दूसरा नाम क्या है, तो आप क्या आंसर देंगे, विश्व भारती। नेक्स्ट है, शांति निकेतन की स्थापना Ravindra nath Tagore के पिता श्री देवेंद्र नाथ ने की थी। देवेंद्र नाथ अपनी साधना के लिए एक शांत स्थान की खोज में जो शहर के कोलाहल से दूर हो, इन्होंने शांत स्थान पर वृक्षारोपण करके उसका नाम शांति निकेतन रखा। तो इसलिए क्या हुई, शांति निकेतन की स्थापना हुई। उनके जो पिता थे वो चाहते थे, वो साधना करना चाहते थे और साधना के लिए उनको एक शांत जगह चाहिए थी। तो वो जब शांत जगह खोज रहे थे तो उन तो उन्होंने एक जगह देखी, उन्होंने वहाँ पर वृक्ष रोपण किए, यानी बहुत सारे पौधे उगाए, वहाँ पर उनका रोपण किया और वहाँ पर उसका नाम उन्होंने क्या रख दिया, शांति निकेतन। ठीक है, जिसको आगे चलकर Ravindra nath Tagore जी ने उसको आगे बढ़ाया। नेक्स्ट है, सन 1901 में विश्व भारती की नींव रखी गई। तो जो विश्व भारती थी उसकी जो नींव रखी गई वो 1901 में रखी गई। इंपॉर्टेंट है आपके लिए। उस समय इसमें केवल छः छात्रों के साथ शुरुआत की गई, यानी कि जब इसकी नींव रखी गई तब जो वहाँ पर छात्र थे वो कितने थे, छः थे। इंपॉर्टेंट आ सकता है कि जब विश्व भारती की नींव रखी गई तब वहाँ पर शुरुआती दौर में कितने छात्र वहाँ पर उपस्थित थे। नेक्स्ट है, छात्र जब तक स्वयं अपनी इच्छा से कार्य नहीं करता उसे आनंदाभूति नहीं होती। अध्यापक एक प्रेरणादायक के रूप में होता है, यानी कि जो अध्यापक होते हैं वो हमें प्रेरणा दे सकते हैं कि आपको ये कार्य करना है, हमको क्या कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं, मगर जब तक हम वो काम खुद नहीं करेंगे हमें आनंद की प्राप्ति नहीं होगी।
नेक्स्ट है, गुरुदेव ने अपनी नोबेल पुरस्कार की समस्त धनराशि शांति निकेतन पर लगा दी। जो Ravindra nath tagore जी को नोबेल पुरस्कार मिला था, उसमें जितनी भी उन्हें धनराशि मिली थी वो उन्होंने सारी कहाँ पर लगा दी? शांति निकेतन को डेवलप करने में। नेक्स्ट है, उच्च शिक्षा को ध्यान में रखते हुए उन्होंने 6 मई सन 1922 ईस्वी को शांति निकेतन में ही विश्व भारती की स्थापना की। ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। इम्पॉर्टेंट तो हमारे लिए सभी कुछ है, जितना भी हम शांति निकेतन के बारे में पढ़ रहे हैं वो सभी एक एक पॉइंट हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने इसमें सिर्फ वही चीज़ें ली हैं जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं, जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान ने सन 1951 में 29वें संविधान में विश्व भारती को एक केंद्रीय विद्यालय के रूप में मान्यता प्राप्त की। इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि किस संविधान में, किस सन में इसको मान्यता प्राप्त किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व भारती के विभिन्न विभागों को भवन कहा जाता है। नेक्स्ट अब हम देखेंगे टैगोर की शिक्षा को देन, यानी टैगोर्स कंट्रीब्यूशन टू एजुकेशन, यानी कि जो Ravindra nath tagore जी हैं उन्होंने शिक्षा में क्या-क्या योगदान दिए, अब हम उसके बारे में देखेंगे। और ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो आप तैयारी कर रहे हैं m.ed की, वो एक एजुकेशन से रिलेटेड कोर्स है। फर्स्ट पॉइंट हो जाता है, टैगोर ने प्रकृति से स्वस्थ एवं निकटवर्ती संबंध स्थापित किया और बताया कि प्रकृति का प्रभाव रहन सहन, विचार व्यवहार, कार्यकलाप, विषय वस्तु और विधि में पाया जाता है। जो टैगोर जी थे उन्होंने बोला कि आप जितना प्रकृति से पास में रहेंगे, उसके निकट रहेंगे, आप स्वस्थ रहेंगे और आपके जो विचार हैं, जो रहन सहन है वो भी कैसा होगा, बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट है, दर्शन और वास्तविक जीवन परिस्थिति का समन्वय करके टैगोर ने भारतीय शिक्षा में महान क्रांति की है। नेक्स्ट पॉइंट है, टैगोर ने भारतीय संस्कृति के आधार पर राष्ट्रीय शिक्षा की नींव डाली। जो राष्ट्रीय शिक्षा की नींव डाली वो किसने डाली? Ravindra nath tagore जी ने। टैगोर ने बताया कि शिक्षा में समस्त सत्यों का एकीकरण होना चाहिए, यानी कि जो शिक्षा है उसमें जितने भी सत्य हैं सबका एकीकरण होना चाहिए। हमें जीवन के सत्य के लिए प्रयत्नशील होना चाहिए, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें किसने बताई हैं? Ravindra nath tagore जी ने। नेक्स्ट है, बालक के विकास में कृत्रिमता नहीं लानी चाहिए और ना जल्दबाजी करनी चाहिए, वरना स्वाभाविक ढंग से उसका विकास नहीं होता। जो भी बच्चा है अगर हमें उसको शिक्षा देनी है तो हमें पहले क्या बनाना चाहिए, एक प्लान बनाना चाहिए। उस प्लान के हिसाब से उस बच्चे को किस स्कूल में डालना है, कहाँ पर हमें उसे शिक्षा देनी है, सब चीज़ें हमें जल्दबाजी में नहीं करनी है। हमको एक प्रॉपर प्लान बनाना है, उसको टाइम देना है और उसके हिसाब से हमें बच्चे का विकास करना है। अगर हम जल्दबाजी करेंगे तो बच्चे का विकास अच्छे से नहीं होगा। ये किसने बोला है? Ravindra nath tagore जी ने।
नेक्स्ट है, पुस्तकों एवं पाठन विधि की अपेक्षा टैगोर ने बालक पर अधिक ध्यान देने के लिए कहा है। तो ये हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है। हमारी जो एनईपी है ट्वेंटी ट्वेंटी की, उसने भी बात बोली है कि पुस्तकीय ज्ञान को छोड़कर बच्चे को कैसा ज्ञान देना चाहिए, जैसा वो चाहता है उसके हिसाब से। जो हमारी एजुकेशन थी वो टीचर सेंटर से हट करके अब कैसी हो गई है, चाइल्ड सेंटर्ड। ठीक, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Ravindra Nath Tagore जी के बारे में जितना भी कुछ था वो सभी हमने डिस्कस किया। सबसे पहले हमने देखा जो Ravindra Nath Tagore जी हैं उनका जीवन, उनकी जो शिक्षा है वो उन्होंने कहाँ से ली, उनका जन्म कहाँ हुआ, उनकी मृत्यु कहाँ हुई, उनका विवाह कब हुआ, ये सभी चीज़ें हमने देखी। फिर हमने शांति निकेतन के बारे में देखा। शांति निकेतन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसकी स्थापना Ravindra Nath Tagore जी ने की थी। उसके बाद हमने मेथड ऑफ टीचिंग देखा, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और जो टैगोर जी हैं उनका शिक्षा में क्या-क्या योगदान रहा ये भी हमने देखा। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay connected. Thank you.